नमस्ते बच्चों, मेरा नाम लकी आहूजा है और मैं आपको कक्षा बारह के समाजशास्त्र का अध्यापन करवा रही हूँ। तो बच्चों, कक्षा बारह के समाजशास्त्र में हम अपनी प्रथम पुस्तक भारतीय समाज का अध्ययन कर रहे हैं और इस पुस्तक के हम अध्याय पाँच का अध्ययन कर रहे थे। हमारे अध्याय पाँच का नाम है सामाजिक विषमता एवं बहिष्कार के स्वरूप। अब तक हम इस अध्याय के छह भाग पढ़ चुके हैं और आज हम इस अध्याय का सातवां और अंतिम भाग पढ़ने जा रहे हैं। तो पिछले भाग में यानी छठे भाग में हमने इस अध्याय के अभ्यास प्रश्नों को हल करना प्रारंभ कर दिया था और अब हम इस इस अध्याय के अभ्यास प्रश्नों का जो दूसरा हिस्सा है यानी जो निबंधात्मक प्रश्न है उनको आज के भाग में हल करने जा रहे हैं। तो बच्चों, पहला प्रश्न है, सामाजिक विषमता व्यक्तियों की विषमताओं से कैसे भिन्न है? तो जो प्राकृतिक रूप से व्यक्तियों के मध्य विषमता होती है उसकी तुलना में सामाजिक विषमता कैसे अलग है? तो जो देखते हैं इसका उत्तर, सामाजिक संसाधनों तक असमान पहुंच की पद्धति ही साधारण रूप से सामाजिक विषमता कहलाती है। बिल्कुल हमने ये अध्याय के दौरान भी जाना था कि सभी लोगों की सामाजिक संसाधनों तक पहुंच समान नहीं होती है और इसे ही वास्तव में सामाजिक विषमता कहा जाता है। कुछ सामाजिक विषमताएं ऐसी भी होती हैं जो कि व्यक्तियों के बीच स्वाभाविक भिन्नताओं को प्रतिबिंबित करती हैं। ये सच है कि कुछ सामाजिक विषमताएं लोगों के बीच की जो प्राकृतिक भिन्नता है उसको भी प्रतिबिंबित कर सकती हैं। उदाहरण के लिए लोगों की योग्यता और प्रयासों में भिन्नता। कोई व्यक्ति असाधारण रूप से बुद्धिमान और प्रतिभावान हो सकता है और यह भी हो सकता है कि उसने समृद्धि और अपनी अच्छी स्थिति को पाने के लिए कठोर परिश्रम किया हो। तो यह सत्य है कि कोई व्यक्ति विशेष अधिक योग्यता वाला हो सकता है या किसी भी समृद्धि के स्तर को प्राप्त करने के लिए उसने बहुत अधिक प्रयास किया हो, यह भी संभव हो सकता है। इतना होने पर भी सामाजिक विषमता व्यक्तियों के बीच सहज अथवा प्राकृतिक भिन्नता की वजह से नहीं है, अपितु यह उस समाज द्वारा उत्पन्न असमानता से पैदा होती है जिसमें कि वह व्यक्ति निवास करता है। तो यह सच है कि हाँ, कुछ योग्यताओं में, प्रयास में भिन्नताएं होती हैं, प्राकृतिक रूप से लोगों में भिन्नताएं होती हैं, लेकिन फिर भी जब हम सामाजिक विषमता की बात करते हैं तो सामाजिक विषमता सिर्फ इस प्राकृतिक भिन्नता के कारण नहीं होती है। इसका जो मुख्य कारण होता है वो है समाज द्वारा उत्पन्न असमानता, जहां समाज में लोगों को अलग-अलग दृष्टि से देखा जाता है, उनके प्रति अलग-अलग प्रकार का व्यवहार किया जाता है, वहीं से सामाजिक विषमता उत्पन्न होती है। प्रश्न संख्या दो है, सामाजिक स्तरीकरण की कुछ विशेषताएं बताइए। तो सामाजिक स्तरीकरण अपने आप में कुछ खास विशेषताएं रखता है, उन्हीं विशेषताओं को हमें यहाँ बताना है। तो बच्चों, इस प्रश्न का उत्तर है, सामाजिक स्तरीकरण की निम्न विशेषताएं हैं। पहली, एक सामाजिक व्यवस्था के रूप में सामाजिक स्तरीकरण व्यक्तियों के बीच की विभिन्नता का प्रकार्य ही नहीं अपितु समाज की एक विशेषता है। तो यदि हम सामाजिक स्तरीकरण की बात करते हैं तो वास्तव में ये हमारे समाज की एक व्यवस्था के रूप में विद्यमान है कि समाज में लंबे समय से इस व्यवस्था को स्वीकारा गया है कि समाज में विभिन्न वर्गों का स्तरीकरण व्याप्त है। सामाजिक स्तरीकरण समाज में पाई जाने वाली व्यवस्था है जो सामाजिक संसाधनों को लोगों को विभिन्न श्रेणियों में असमान रूप से विभक्त करती है। तो वास्तव में ये सामाजिक स्तरीकरण ही ऐसी व्यवस्था है जिसके कारण जो भी समाज है में संसाधन है उन संसाधनों को लोगों तक असमान रूप से पहुंचाया जाता है या उसका बंटवारा लोगों तक असमान रूप से ही होता है। दूसरी इसकी विशेषता है पीढ़ी दर पीढ़ी हस्तांतरित। सामाजिक स्तरीकरण एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी तक चलता रहता है। यह परिवार और संसाधनों के एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी में घनिष्ठता के साथ जुड़ा हुआ है। एक व्यक्ति की समाज में जो प्रस्थिति होती है वह जो समाज के द्वारा प्रदत्त होती है अथवा वह स्वयं के द्वारा अर्जित की गई होती है। तो यहाँ हमें ध्यान रखना है कि सामाजिक स्तरीकरण जो है वो पीढ़ी दर पीढ़ी हस्तांतरित होता है, यानी एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी तक भी चलता रहता है। खासकर जो हम बात करते हैं एक व्यक्ति की प्रस्थिति की, तो वो प्रस्थिति जो है दो प्रकार की हो सकती है, जो इस समाज द्वारा प्रदत्त होती है और एक व्यक्ति द्वारा स्वयं अर्जित होती है। तो जब हम सामाजिक स्तरीकरण की बात करते हैं तो सामाजिक स्तरीकरण में जो व्यक्ति की प्रस्थिति है वो समाज द्वारा प्रदत्त प्रस्थिति ही एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी तक पहुंचती है। अतः बच्चे भी अपनी प्रस्थिति को अपने माता-पिता से प्राप्त करते हैं। जो व्यक्ति जिस जाति में जन्म लेता है उसके लिए व्यवसाय का निर्धारण जाति के द्वारा किया जाता है। तो सामाजिक स्तरीकरण का ही एक खास उदाहरण है कि किसी बच्चे का जिस भी जाति में जन्म होता है उस जाति का व्यवसाय उस बच्चे के साथ स्वतः ही जुड़ जाता है, या यह माना जाता है कि वह बच्चा भी उसी व्यवसाय को अपनाएगा जो उसके पूर्वजों द्वारा अपनाया गया। दलित पारंपरिक व्यवसाय जैसे नाई, खेतीहर, मजदूर, सफाई करने वाले अथवा चमड़े का काम करने वाले अपने परंपरागत व्यवसायों में बंद कर रह जाते हैं। खासकर दलित या पारंपरिक व्यवसाय करने वाले जो लोग हैं जैसे नाई, खेतीहर, मजदूर या जो भी चमड़े का काम करने वाले लोग हैं, सफाई करने वाले लोग हैं, ये सब पीढ़ी दर पीढ़ी उसी कार्य को करते रहते हैं। इनके पास उच्च व्यवसाय अथवा उच्च वेतन वाले अवसर बहुत कम होते हैं। सामाजिक अक्षमता का प्रदत्त पक्ष अंतर्विवाह प्रथा से और सुदृढ़ होता है, क्योंकि वैवाहिक संबंध अपनी ही जाति में किए जाते हैं, अतः अंतरजातीय विवाह द्वारा जातीय विभाजनों को क्षीण करने की संभावना कम हो जाती है। तो बिल्कुल स्पष्ट है कि इस प्रकार जो विशेष जातियां हैं उनके लिए विशेष व्यवसाय निर्धारित होते हैं और इसी कारण से कुछ उच्च व्यवसाय या उच्च स्तर की जो नौकरियां हैं वो इन जाति विशेष के हिस्से नहीं आती हैं। इसके अलावा सामाजिक अक्षमता का ये जो प्रदत्त पक्ष है, ये अंतर्विवाह की संस्था से और अधिक मजबूत हो जाता है, क्योंकि एक जाति के लोग अपनी ही जाति में विवाह करते हैं, तो इस कारण से ये जो स्तरीकरण है वो और मजबूती से आगे बढ़ता जाता है। तीसरा है विश्वास एवं विचारधारा द्वारा समर्पित। सामाजिक स्तरीकरण को विश्वास अथवा विचारधारा के द्वारा समर्थन प्राप्त होता है। तो सामाजिक स्तरीकरण की यह भी एक विशेषता है कि विश्वास और विचारधारा द्वारा भी इसे बड़ा समर्थन प्राप्त होता है, यानी लोगों का जो विश्वास है या अब तक जो विचारधारा उन्हें प्राप्त हुई है सुनने को या अनुभव करने को, उस विचारधारा में इस सामाजिक स्तरीकरण को स्वीकारा गया है और इस कारण ये आगे से आगे चला जाता है। प्रश्न संख्या तीन है, आप पूर्वाग्रह और अन्य किस्म की राय अथवा विश्वास के बीच भेद कैसे करेंगे? तो पूर्वाग्रह और अन्य किस्म की राय या विश्वास कैसे अलग हैं, ये यहाँ पूछा गया है। तो बच्चों, सबसे पहले हम बात करते हैं पूर्वाग्रह की। यह एक समूह के सदस्यों द्वारा दूसरे समूह के बारे में पूर्वकल्पित विचार अथवा व्यवहार होता है। इस शब्द का अक्षरशः अर्थ पूर्व निर्णय अथवा वह धारणा होती है जो कि बिना विषय को जाने और बिना उसके तथ्यों के समझे आरंभ में बना ली जाती है। यदि हम पूर्वाग्रह की बात करते हैं तो यह स्पष्ट होता है कि इसमें कुछ पूर्वकल्पित विचारों का संग्रह होता है। इसके अलावा इस शब्द के अक्षरशः अर्थ को हम समझें तो इसका अक्षरशः अर्थ होता है पूर्व निर्णय, यानी ऐसी धारणा जो कि किसी व्यक्ति को या किसी विषय को जाने बगैर ही उसके बारे में मान ली जाती है या उसको समझे बिना ही उसके बारे में उस धारणा को स्वीकार कर लिया जाता है। पूर्वाग्रह से ग्रसित एक व्यक्ति के पूर्वकल्पित विचार सबूत साक्ष्यों के विपरीत सुनी सुनाई बातों पर अधिक आधारित होते हैं, जो कि नई जानकारी मिल जाने के बाद भी बदलने से इनकार कर देते हैं। तो पूर्वाग्रहों की हम बात करें तो ये किसी भी प्रकार के सबूतों या साक्ष्यों पर आधारित नहीं होते हैं, इसके बजाय सिर्फ सुनी सुनाई बातों पर ही निर्भर होते हैं। और ख़ास बात यह है कि यदि उन पूर्वाग्रहों से विपरीत कोई नई जानकारी मिलती है तो भी व्यक्ति उस नई जानकारी को जल्दी से स्वीकार नहीं करता है और उसके पूर्वाग्रह को बदलने की चेष्टा नहीं करता है। पूर्वाग्रह सकारात्मक भी हो सकता है और नकारात्मक भी हो सकता है। यद्यपि इस शब्द का प्रयोग प्राय नकारात्मक अर्थों में अधिक किया जाता है। ये सच है कि पूर्वाग्रह वैसे सकारात्मक भी हो सकते हैं या नकारात्मक भी हो सकते हैं, पर सामान्यतः जब इस शब्द का प्रयोग किया जाता है तो कुछ नकारात्मक अर्थ में ही इसका प्रयोग होता है। राय अथवा विश्वास। राय अथवा विश्वास पूर्वाग्रहों से अलग होते हैं। विश्वास अपनी स्वयं की मान्यताओं पर आधारित होते हैं जिन्हें हम श्रेष्ठ और उचित मानते हैं, और जिनके बारे में हम जानते हैं उन पर ही विश्वास किया जाता है। यदि हम राय और विश्वास की बात करते हैं तो ये पूर्वाग्रहों से अलग होते हैं। विश्वास अपनी स्वयं की मान्यताओं पर आधारित होते हैं और ख़ास बात यह है कि जिन्हें हम श्रेष्ठ मानते हैं, जिन्हें हम उचित मानते हैं, हमें उन्हीं पर विश्वास होता है। साथ के साथ एक और ख़ास बात है कि यदि हम विश्वास की बात करते हैं तो विश्वास में हमारे कुछ व्यक्तिगत अनुभव भी सम्मिलित हो सकते हैं। उदाहरण के लिए धर्म विश्वास पर आधारित होता है। यद्यपि यह आवश्यक नहीं है कि हम जिस पर विश्वास कर रहे हैं वह सही हो, फिर भी विश्वास सत्य और सही के अधिक निकट होता है। यह आवश्यक नहीं है कि व्यक्ति जिस पर विश्वास करता है वह सदैव सही ही हो, फिर भी जब हम तुलना करते हैं पूर्वाग्रहों से तो अक्सर यह माना जाता है कि विश्वास सत्य के अधिक निकट होता है। इसमें किसी की कही अथवा सुनी बातों पर निर्भर नहीं रहा जाता है। इसमें व्यक्ति की सोच और विवेक पर भी बल दिया जाता है। तो पूर्वाग्रहों की तरह विश्वास सिर्फ कही सुनी बातों पर आधारित नहीं होते हैं, बजाय इसके व्यक्ति का स्वयं का विवेक, उसकी समझ जो है वो विश्वास में सम्मिलित होते हैं। निष्कर्ष के रूप में कहा जा सकता है कि पूर्वाग्रह राय अथवा विश्वास से अलग होते हैं। जहां पूर्वाग्रह पूर्व मान्यताओं पर आधारित होते हैं जिसमें विवेक का प्रयोग नहीं किया जाता है और बिना सोचे समझे किसी तथ्य को स्वीकार कर लिया जाता है, परंतु विश्वास सत्य और अच्छाई के ज़्यादा निकट होते हैं। तो यहाँ हम यह निष्कर्ष प्राप्त कर सकते हैं कि पूर्वाग्रह जो है वो राय और विश्वास से अलग होते हैं। जहाँ पूर्वाग्रह सिर्फ पूर्व मान्यताओं पर आधारित होते हैं, सिर्फ कही सुनी बातों पर आधारित होते हैं, उनमें विवेक का, अपनी समझ का प्रयोग सम्मिलित नहीं होता है। वहीं जब हम बात करते हैं विश्वास की, तो विश्वास में एक व्यक्ति का स्वयं का विवेक, उसकी समझ जो है उसे सम्मिलित करते हुए ही वह किसी बात पर विश्वास करता है। चौथा प्रश्न है, सामाजिक अपवर्जन या बहिष्कार क्या है? उत्तर देखते हैं, सामाजिक अपवर्जन या बहिष्कार का अर्थ। तो सबसे पहले सामाजिक अपवर्जन या बहिष्कार वास्तव में होता क्या है, इसका अर्थ समझना आवश्यक है। सामाजिक अपवर्जन अथवा बहिष्कार को उन तौर तरीकों के रूप में परिभाषित किया जा सकता है जिसके द्वारा किसी व्यक्ति अथवा समूह को समाज में पूर्ण रूप से घुलने मिलने से रोका जाता है तथा उन्हें समाज से पृथक रखा जाता है। तो सामाजिक अपवर्जन और बहिष्कार की मूल बात यही है कि किसी व्यक्ति विशेष को, किसी समूह विशेष को समाज के अन्य लोगों से घुलने मिलने से रोका जाता है, उन्हें पृथक कर दिया जाता है या उन्हें अलग तरीके से रखा जाता है, उनके प्रति अलग प्रकार का व्यवहार किया जाता है।
सामाजिक अपवर्जन की विशेषताएं। सामाजिक अपवर्जन की कुछ सामान्य विशेषताएं मानी जाती हैं। पहला, यह उन सभी कार्यों से संबंधित है जो कि किसी व्यक्ति अथवा समूह को उन अवसरों से वंचित करते हैं जो कि समाज में अधिकांश लोगों के लिए खुले होते हैं। तो यदि हम सामाजिक अपवर्जन की बहिष्कार की बात करते हैं तो यह खास बात यहाँ आपको याद रखनी है कि ये ऐसे सभी कार्यों से संबंधित हैं जो व्यक्ति या समूह को ऐसे अवसरों से वंचित करते हैं जो समाज के अन्य सभी हिस्सों के लिए उपलब्ध होते हैं। दूसरी विशेषता है भरपूर जीवन को जीने के लिए व्यक्ति के जीवन की मूलभूत आवश्यकताओं जैसे रोटी, कपड़ा और मकान के अतिरिक्त अन्य आवश्यक वस्तुओं और सेवाओं जैसे शिक्षा, स्वास्थ्य और यातायात के साधन, बीमा, सुरक्षा, बैंक, पुलिस और न्यायपालिका की भी आवश्यकता होती है। बहिष्कार व्यक्ति को इन सबसे वंचित कर देता है। तो सामाजिक अपवर्जन और बहिष्कार जो है वो व्यक्ति को अपनी मूलभूत आवश्यकताओं के अलावा उसकी जितनी भी अन्य आवश्यकताएं हैं उन सबसे भी वंचित कर देता है। सामाजिक भेदभाव अथवा अपवर्जन आकस्मिक अथवा अनायास रूप में नहीं होता, अपितु व्यवस्थित तरीके से होता है। तो सामाजिक भेदभाव, बहिष्कार या अपवर्जन अचानक या अनायास ही नहीं होता है, बल्कि यह एक व्यवस्थित तरीके से एक समाज विशेष में किसी वर्ग विशेष के लिए किया जाता है। सामाजिक भेदभाव समाज की संरचनात्मक विशेषता का परिणाम होता है। तो किसी समाज की संरचनात्मक विशेषता का ही परिणाम होता है उस समाज के कुछ लोगों या कुछ वर्गों के साथ किया जाने वाला सामाजिक बहिष्कार। सामाजिक बहिष्कार अनैच्छिक होता है। दूसरे शब्दों में बहिष्कार बहिष्कृत व्यक्ति की इच्छा के विरुद्ध कार्यान्वित होता है। बिल्कुल, जो बहिष्कृत व्यक्ति है या समूह है उसकी इच्छा के बिना ही उससे बहिष्कार किया जाता है। कई बार सामाजिक बहिष्कार को गलत अथवा अनुचित तरीके से न्यायसंगत ठहराया जाता है कि बहिष्कृत व्यक्ति स्वयं ही सम्मिलित होने का इच्छुक नहीं है। इस प्रकार के दिए गए तर्क इच्छित वस्तु के संदर्भ में पूरी तरह से गलत एवं अनुचित होते हैं। तो कई बार समाज में इस बहिष्कार को उचित या न्यायसंगत ठहराने का प्रयास किया जाता है कि जो व्यक्ति है जिसके साथ बहिष्कार वास्तव में किया जा रहा है, यह माना जाता है कि वह स्वयं ही समाज में सम्मिलित होने का इच्छुक नहीं है, लेकिन इस प्रकार से बहिष्कार को न्याय संगत ठहराना कतई उचित नहीं होता। बहिष्कृत व्यक्ति के लिए समाज की मुख्यधारा में शामिल होने के अवसर बंद हो जाते हैं। तो बहिष्कृत व्यक्ति या बहिष-, बहिष्कृत व्यक्ति या बहिष्कृत वर्ग के लिए समाज की मुख्यधारा में शामिल होने की जो भी अवसर हैं वो बिल्कुल भी उसे उपलब्ध नहीं होते हैं।
सामाजिक बहिष्कार के अंतर्गत बहिष्कृत व्यक्ति की इच्छा और अनिच्छाओं पर कोई ध्यान नहीं दिया जाता है। तो सामाजिक बहिष्कार में बहिष्कृत व्यक्ति की स्वयं की इच्छा या अनिच्छा पर बिल्कुल भी ध्यान नहीं होता है। निष्कर्ष रूप में कहा जा सकता है कि सामाजिक बहिष्कार किसी व्यक्ति अथवा समूह को समाज में घुलने मिलने से रोकने से संबंधित होता है। तो यह निष्कर्ष हम यहाँ प्राप्त कर सकते हैं कि वास्तव में सामाजिक बहिष्कार किसी व्यक्ति या किसी समूह या वर्ग को समाज के मुख्य धारा में मिलने जुलने से रोकने के लिए किया जाता है। प्रश्न संख्या पाँच है, आज जाति और आर्थिक असमानता के बीच क्या संबंध है? तो जाति और आर्थिक असमानता एक दूसरे से कैसे जुड़े हुए हैं? उत्तर है, जाति व्यवस्था एक विशिष्ट भारतीय सामाजिक संस्था है जो कि विशेष जातियों में जन्मे व्यक्तियों के विरुद्ध भेदभावपूर्ण व्यवहार को क्रियान्वित करती है एवं उसे न्यायसंगत ठहराती है। तो बिल्कुल जाति व्यवस्था की हम बात करें तो ये विशिष्ट भारतीय सामाजिक संस्था है और इसी में जातियों में जन्मे लोगों के प्रति भेदभावपूर्ण भेदभावपूर्ण व्यवहार को आगे बढ़ाया जाता है और उसे न्यायसंगत भी ठहराया जाता है। जाति और आर्थिक असमानता। जाति व्यवस्था में व्यक्ति की प्रस्थिति और उसका व्यवसाय जाति के द्वारा ही निश्चित होते थे। जाति व्यवस्था के द्वारा ही व्यक्तियों के लिए व्यावसायिक अधिक्रमित स्थिति को निश्चित किया जाता था। तो हम जानते हैं कि यह जाति व्यवस्था की एक मूल विशेष एक मूल विशेषता है कि जाति के अनुसार ही व्यवसायों का निर्धारण कर दिया जाता था और वास्तव में व्यक्ति की प्रस्थिति भी उन व्यवसायों से ही जुड़ी होती थी। वर्तमान समाज में जाति और आर्थिक असमानता में संबंध। आज के दौर में समाज निश्चित रूप से बदला है, परंतु व्यापक रूप से समाज में परिवर्तन नहीं हुए हैं। आज भी समाज के साधन संपन्न तथा उच्च ओहदों वाले वर्ग में अत्यधिक कथित उच्च जातियों के लोग ही हैं। यदि हम आज की या वर्तमान की बात करें तो यह स्पष्ट है कि हमारे समाज में काफ़ी परिवर्तन हुआ है, परंतु ये परिवर्तन व्यापक स्तर पर नहीं हुआ है। तो आज की स्थिति में भी जब आंकड़े जुटाए जाते हैं, यह देखा जाता है कि उच्च ओहदों पर कौन बैठा है या किन्हें उच्च ओहदे प्राप्त हैं, तो यह निकल के आता है कि जितने भी साधन संपन्न और उच्च ओहदे वाले पद हैं उन पर तथाकथित उच्च जातियों के लोग ही विद्यमान हैं। इसके विपरीत वंचित तथा निम्न आर्थिक स्थिति वाले वर्ग में कथित निम्न जाति के लोगों की प्रधानता को देखा जा सकता है। और इसके ठीक विपरीत यदि हम वंचित लोगों को देखें, गरीब तक तबके के लोगों को देखें, तो उनमें तथाकथित नीची जाति के लोग ही अधिक देखने को मिलते हैं।
इसके अलावा कथित उच्च व दलित जातियों के गरीब और संपन्न तबकों के अनुपात में जमीन आसमान का अंतर देखा जा सकता है। यद्यपि स्वतंत्र भारत में भी राजसत्ता के द्वारा सार्वजनिक क्षेत्र में जाति व्यवस्था पर अंकुश लगाने के प्रयास किए गए हैं। तो हमारे देश में स्वतंत्रता के बाद इस जाति व्यवस्था और इससे संबंधित भेदभाव पर काफ़ी अंकुश लगाने के प्रयास किए गए हैं। फिर भी यह स्पष्ट है कि जो तथाकथित ऊंची जातियां हैं और दलित जातियां हैं, उनमें गरीब तबका और जो साधन संपन्न तबका है उनके अनुपात में भारी अंतर देखने को मिलता है। निष्कर्ष रूप में कहा जा सकता है कि जाति व्यवस्था चाहे कानूनी रूप से और संवैधानिक रूप से समाप्त कर दी गई हो, फिर भी आज समाज व्यवस्था में इसके आर्थिक प्रभावों को देखा जा सकता है। प्रश्न संख्या छः है, अस्पृश्यता क्या है? जो अस्पृश्यता क्या है ये चर्चा हमने अध्याय में बहुत अच्छे से की थी, तो देख लेते हैं इसका उत्तर। अस्पृश्यता का अर्थ, अस्पृश्यता अथवा छुआछूत जाति व्यवस्था का एक घृणित और दूषित पक्ष है, जो कि धार्मिक एवं कर्मकांडीय दृष्टि से शुद्धता एवं अशुद्धता के पैमाने पर सबसे नीची माने जाने वाली जातियों के लोगों के विरुद्ध अत्यंत कठोर अनुशास्तियों या दंडों का प्रावधान करती है। तो यह एक ऐसा पक्ष है जाति व्यवस्था का जो सबसे अधिक घृणित और दूषित पक्ष है और वास्तव में यह धार्मिक और कर्मकांडीय दृष्टि से शुद्धता और अशुद्धता के पैमाने पर आधारित है और इस अस्पृश्यता का जो विचार है इसके अंतर्गत जो नीची माने वाली जातियां हैं उन नीची माने जाने वाली जातियों के लोगों के प्रति अत्यंत कठोर दंडों का प्रावधान रखा जाता है। अस्पृश्यता के आयाम, इसके तीन प्रमुख आयाम हैं: अपवर्जन अथवा बहिष्कार, अनादार अनादर एवं अधीनता, शोषण की प्रवृत्ति। तो बहिष्कार के साथ ही यहाँ अनादर भी जुड़ा हुआ है और अनादर के अलावा शोषण की प्रवृत्ति भी अस्पृश्यता के साथ जुड़ी हुई है। अस्पृश्यता का स्वरूप, अस्पृश्य लोगों को जाति व्यवस्था में कोई स्थान नहीं दिया जाता है। इन लोगों को समाज में इतना अशुद्ध माना जाता है कि उच्च जातियों के लोग इनके स्पर्श मात्र से अपवित्र हो जाते हैं। तो अस्पृश्य लोगों को पूरी जाति व्यवस्था में कहीं कोई स्थान प्राप्त नहीं होता है। इन्हें इतना अशुद्ध माना जाता है कि उच्च जाति के लोग इनके छूने मात्र से अशुद्ध या अपवित्र हो जाते हैं। इसमें एक और जहां अशुद्ध कहे जाने वाले व्यक्ति को दंड भुगतना पड़ता है, तो दूसरी ओर उच्च जाति के व्यक्ति को भी शुद्ध होने के लिए धार्मिक क्रियाओं को संपन्न करना पड़ता है। अछूतों को पेयजल स्रोतों से पानी नहीं भरने दिया जाता है। उनके कुएं, हैंडपंप और घाट अलग होते हैं। ये सामूहिक पूजा आराधना, सामाजिक उत्सव और त्योहारों में भाग नहीं ले सकते हैं।
इस प्रकार के दंड के प्रावधान रखे जाते हैं अछूतों के लिए या अस्पृश्य लोगों के लिए। यहाँ खास बात यह है कि कई ऐसे व्यवहार उनके साथ किए जाते हैं जो बिल्कुल अमानवीय होते हैं, जैसे उन्हें पेयजल स्रोतों से पानी नहीं लेने दिया जाता, उनके कुएं, हैंडपंप और घाट अलग मनाए जाते हैं। उसके अलावा सामूहिक पूजा आराधना, सामाजिक उत्सव आदि मनाने की उन्हें अनुमति नहीं दी जाती है। इन लोगों से बेगार ली जाती है तथा इनसे कई काम जबरदस्ती करवाए जाते हैं, जैसे सामाजिक अथवा धार्मिक उत्सवों पर इनसे जबरदस्ती ढोल नगाड़े बजवाना, अनादर तथा अधीनता पूर्वक अनेक प्रकार के कार्य सार्वजनिक रूप से करवाना अस्पृश्यता की प्रथा के महत्वपूर्ण पक्ष हैं। तो इन लोगों से बेगार ली जाती थी, इनसे कई प्रकार के काम करा लिए जाते थे, जैसे सामाजिक या धार्मिक उत्सवों पर ढोल नगाड़े जबरदस्ती बजवा बजवा लेना। इसके अलावा अनादर और अधीनता पूर्वक अनेक प्रकार के कार्य जोर जबरदस्ती से अस्पृश्यता के अंतर्गत उन लोगों से करवा लिए जाते हैं। निष्कर्ष रूप में कहा जा सकता है कि अस्पृश्यता समाज का दूषित और निंदनीय पक्ष है, जिसमें दलित कही जाने वाली जातियों को सवर्णों के शोषण तथा अन्याय का सामना करना पड़ता है। प्रश्न संख्या सात है, जातीय विषमता को दूर करने के लिए अपनाई गई कुछ नीतियों का वर्णन करें। तो जातीय विषमता को दूर करने के लिए कैसी नीतियां अब तक हमारे देश में अपनाई गई है, यही हमें यहाँ बताना है। बच्चों उत्तर है, जातीय विषमता को दूर करने के लिए समय-समय पर कई प्रावधान किए गए हैं। पहला है आरक्षण संबंधी प्रावधान। इसके अंतर्गत जीवन के विभिन्न पक्षों में अनुसूचित जातियों तथा जनजातियों के लिए कुछ स्थानों को आरक्षित किया गया है, जैसे राज्य विधानमंडलों, लोकसभा और राज्यसभा में स्थानों में आरक्षण। तो आरक्षण एक ऐसा प्रावधान है जिसके द्वारा जातीय विषमता को दूर करने में काफ़ी सहायता भी मिली है और ये आरक्षण अलग-अलग स्थानों पे दिया जाता है, जैसे राज्य विधानमंडलों, लोकसभा और राज्यसभा में स्थानों में आरक्षण दिया गया है। उसके अलावा सभी विभागों तथा सार्वजनिक क्षेत्र की सभी कंपनियों के अंतर्गत सरकारी सेवा में नौकरियों का आरक्षण भी दिया गया है। तो हर प्रकार के विभाग और सार्वजनिक क्षेत्र की सभी कंपनियों में यह आरक्षण प्रदान किया गया है। उसके अलावा शैक्षिक संस्थानों में स्थानों का आरक्षण, सभी शैक्षिक संस्थानों में भी विशेष जातियों को स्थानों का आरक्षण दिया गया है। आरक्षित सीटों का अनुपात अनुसूचित जातियों और जनजातियों की जनसंख्या के अनुपात में रखा गया है। तो आरक्षित सीटें कितनी होंगी, इनका अनुपात वास्तव में अनुसूचित जातियों और जनजातियों की जो जनसंख्या है उसी के अनुपात के अनुसार रखा गया है।
दूसरे जो उपाय किए गए हैं वो हैं संवैधानिक और कानूनी प्रावधान। 1850 में जातीय निर्योग्यता अधिनियम बनाया गया। इसमें यह प्रावधान किया गया कि केवल धर्म और जाति के परिवर्तन के आधार पर ही नागरिकों के अधिकारों को कम नहीं किया जाएगा। तो 1850 का ये जो जातीय निर्योग्यता अधिनियम था, इसमें एक विशेष प्रावधान किया गया कि केवल धर्म और जाति के परिवर्तन के आधार पर नागरिकों के कोई भी अधिकारों को कम नहीं किया जाएगा। उसके अलावा सन 2005 में तिरानवेवां संविधान संशोधन अधिनियम पारित किया गया है, जिसके द्वारा अन्य पिछड़ा वर्ग के लोगों को उच्च शिक्षण संस्थाओं में आरक्षण दिया गया है। तो यह भी एक बहुत महत्वपूर्ण प्रावधान है। इसके अलावा यहाँ यह ध्यान रखना आवश्यक है कि 1850 का अधिनियम सरकारी स्कूलों में दलितों को प्रवेश देने के संबंध में बनाया गया था। तो जो 1850 का निर्योग्यता अधिनियम था, उसके अंतर्गत सरकारी स्कूलों में दलितों को प्रवेश देने का प्रावधान मुख्यतः रखा गया था। इसके अलावा सन 1950 में भारत का संविधान क्रियान्वित किया गया, जिसके अनुच्छेद 17 के द्वारा अस्पृश्यता को समाप्त कर दिया गया है तथा इसके व्यवहार को दंडनीय अपराध घोषित किया गया है। तो 1950 में जो हमारे देश का संविधान क्रियान्वित किया गया, उसमें अनुच्छेद 17 में अस्पृश्यता को समाप्त कर दिया गया है और यदि अस्पृश्यता का व्यवहार किसी के द्वारा किया जाता है तो उसे दंडनीय अपराध की श्रेणी में रखा गया है। उन्नीस सौ नवासी में अनुसूचित जाति और जनजाति अत्याचार निवारण अधिनियम पारित किया गया। इसमें दलितों और आदिवासियों के विरुद्ध हिंसा और अपमानजनक कार्यों के लिए दंड देने के उपबंधों में संशोधन करके उन्हें और कठोर बना दिया गया है। तो उन्नीस सौ नवासी का जो अनुसूचित जाति और जनजाति अत्याचार निवारण अधिनियम है, ये भी एक खास अधिनियम है और इसके अंतर्गत दलितों और आदिवासियों के विरुद्ध यदि किसी भी प्रकार की हिंसा या अपमानजनक कार्य उनके साथ किया जाता है तो ऐसी स्थिति में जो दंड देने के प्रावधान है वो बहुत ज़्यादा सख्त बना दिए गए हैं। समाज सुधार आंदोलनों के अंतर्गत समाज सुधारकों के द्वारा दलितों की स्थिति को सुधारने के प्रयास किए गए। ज्योतिबा फुले, अयोध्यादास पेरियार, अंबेडकर तथा गांधी जी द्वारा दलितों की स्थिति को सुधारने की दिशा में महत्वपूर्ण प्रयास किए गए। तो इन विभिन्न संवैधानिक प्रावधानों के द्वारा, विभिन्न अधिनियमों के द्वारा और समाज सुधार आंदोलन, आंदोलनों के द्वारा भी कई सारे ऐसे प्रयास किए गए कि जातीय विषमता को समाप्त किया जा सके।
विभिन्न राजनीतिक दल और राजनेताओं के द्वारा भी जाति प्रथा विरोधी और दलित जातियों की स्थिति को सुधारने की दिशा में कई प्रयास किए गए। तो कई राजनीतिक दल और राजनेता भी इस संबंध में अपने प्रयास समय-समय पर करते रहे हैं। निष्कर्ष रूप में कहा जा सकता है कि जातीय विषमता को दूर करने की दिशा में संविधान और कानून के द्वारा विभिन्न उपाय किए गए हैं। प्रश्न संख्या आठ हम देखते हैं बच्चों, अन्य पिछड़े वर्ग दलितों या अनुसूचित जातियों से भिन्न कैसे हैं? तो अन्य पिछड़े वर्ग और दलित कैसे एक दूसरे से अलग हैं? उत्तर है, अन्य पिछड़ा वर्ग। भारत के संविधान में इस तथ्य को स्वीकार किया गया है कि अनुसूचित जातियों और जनजातियों के अलावा कई समूह हो सकते हैं जो कि सामाजिक असुविधाओं से पीड़ित हैं। तो हमारे संविधान में इस बात को रखा गया है, स्वीकारा गया है कि अनुसूचित जातियों और जनजातियों के अलावा भी कई ऐसे समूह हो सकते हैं जिनके प्रति सामाजिक असुविधाएं या वंचन रहे हों। ऐसे समूहों के लिए जाति पर आधारित होना आवश्यक नहीं है, परंतु इन्हें प्राय किसी जाति के नाम से ही जाना जाता है। यद्यपि आवश्यक नहीं है कि ऐसे समूह जाति पर ही आधारित हों, लेकिन फिर भी व्यवहारिक रूप से प्राय इन्हें जातियों के नाम से ही जाना जाता है। ऐसे समूहों को सामाजिक और शैक्षिक रूप से पिछड़े वर्ग के नाम से जाना जाता है। इन्हें जन सामान्य की भाषा में अन्य पिछड़ा वर्ग के नाम से जाना जाता है। तो इन समूहों को हमारे संविधान में सामाजिक और शैक्षिक रूप से पिछड़े वर्ग कहा गया और सामान्य जन सामान्य की भाषा में इन्हें अन्य पिछड़ा वर्ग से वर्ग के नाम से जाना जाता है। अन्य पिछड़ा वर्ग और दलितों में अंतर। अन्य पिछड़ा वर्ग दलितों से भिन्न है। दलितों से उन लोगों का बोध होता है जिन्हें समाज में अछूत माना जाता है और जिनके लिए समाज प्रदत्त कितनी ही सामाजिक और धार्मिक निर्योग्यताएं होती हैं। तो बिल्कुल हम बात कर चुके हैं दलितों की। दलितों को समाज में एक प्रकार से ऐसे लोग माना जाता है जिनके लिए समाज में बहुत सारी सामाजिक और धार्मिक निर्योग्यताएं रखी जाती हैं, यानी कई सारे व्यवहार माने जाते हैं कि वो नहीं कर सकते या कई सारी स्थितियों से उन्हें अलग रखा जाता है। इनके साथ अस्पृश्यता का व्यवहार किया जाता है। इसके विपरीत अन्य पिछड़ा वर्ग में गैर दलित निम्न और मध्यम जातियों को शामिल किया जाता है, जो कि कृषि, पशुपालन और विभिन्न शिल्पों में लगी हुई हैं। इनमें अस्पृश्यों से उच्च परंतु ब्राह्मणों से निम्न स्तर की विभिन्न जातियों को शामिल किया जा सकता है, जो कि शैक्षिक और सामाजिक दृष्टि से पिछड़ी हुई हैं। तो यदि हम दलितों की तुलना में अन्य पिछड़ा वर्ग की बात करें तो यहाँ ऐसी जातियां हैं जिनके साथ अस्पृश्यता का व्यवहार नहीं किया जाता है। साथ के साथ यहाँ निम्न और मध्यम जातियों को शामिल किया जाता है, ऐसी जातियां जो कि कृषि, पशुपालन और विभिन्न प्रकार के शिल्पों में संलग्न होती हैं।
ऐसी जातियाँ अस्पृश्यों से उच्च मानी जाती हैं, लेकिन ब्राह्मणों से निम्न स्तर की मानी जाती हैं। प्रश्न संख्या नौ है, आज आदिवासियों से संबंधित बड़े मुद्दे कौन से हैं? तो आज के या वर्तमान की स्थिति में आदिवासियों से संबंधित बड़े मुद्दे क्या हैं? तो बच्चों देखते हैं उत्तर। आदिवासियों से संबंधित बड़े मुद्दे, आज आदिवासियों से संबंधित कई मुद्दे हैं। पहला, आवास का मुद्दा। आज पूर्वोत्तर राज्यों को छोड़कर देश का कोई भी भाग ऐसा नहीं है जहां पर केवल आदिवासी लोग ही रहते हों। केवल ऐसे इलाके हैं जहां जनजातीय लोगों का जमावड़ा अधिक है। दूसरे शब्दों में आदिवासी लोगों की घनी आबादी है। तो पूर्वोत्तर राज्यों के अलावा हमारे पूरे देश में ऐसा कोई भी स्थान या कोई भी भाग नहीं है जहां सिर्फ आदिवासी लोग रहते हों। तो इसलिए आवास का मुद्दा एक बड़ा मुद्दा इस संदर्भ में बना हुआ है। दूसरा जो मुद्दा है, गैर जनजातीय लोगों के आगमन का मुद्दा। 19वीं शताब्दी के मध्य में बहुत से गैर जनजातीय लोग मध्य भारत के जनजातीय क्षेत्रों में आकर बस गए हैं। इसके परिणाम स्वरूप वहां के जनजातीय लोगों को रोजगार की तलाश में खानों, बागानों, कारखानों तथा अन्य रोजगार के साधन स्थलों पर भटकना पड़ रहा है। तो बिल्कुल 19वीं शताब्दी के मध्य से जो गैर जनजातीय लोग हैं वे मध्य भारत के जनजातीय इलाकों में जाकर बस चुके और इस प्रकार गैर जनजातीय लोगों के आवागमन का मुद्दा भी आदिवासियों के संदर्भ में एक बड़ा मुद्दा बना हुआ है। तीसरा मुद्दा है रोजगार का मुद्दा। आज आदिवासी लोगों के सामने रोजगार का मुद्दा बना हुआ है। गैर जनजातीय लोगों के इनके क्षेत्रों में आने से इन लोगों से रोजगार के परंपरागत साधन छिन गए हैं। आदिवासी लोगों को आज रोजगार तलाश में खानों, बागानों, कारखानों तथा अन्य रोजगार के साधन स्थलों पर भटकना पड़ रहा है। तो बिल्कुल जैसे जैसे गैर आदिवासी लोग आकर के आदिवासी इलाकों में बस गए हैं, वैसे वैसे आदिवासी लोगों के जो परंपरागत साधन थे रोजगार के वो उनसे छिनते गए हैं और अब आदिवासी लोग रोजगार की तलाशों में इन अलग-अलग स्थानों जैसे विभिन्न खानों, बागानों, कारखानों आदि पर भटकते हैं। चौथा मुद्दा है निर्धनता का मुद्दा। जनजातीय लोगों की आर्थिक और सामाजिक स्थिति गैर जनजातीय लोगों की अपेक्षा बदतर है। आदिवासी लोग निर्धनता और निम्न स्थिति पर जीवन यापन करने को मजबूर हैं। सरकारी स्तर पर वनों की लकड़ी को संरक्षित करने के लिए उपाय किए गए, जिससे आदिवासी लोगों से उनकी आजीविका के साधन छिनते चले गए और आदिवासियों का जीवन अभावों से परिपूर्ण तथा असुरक्षित बन गया। तो जनजातीय लोगों से जैसे जैसे उनके संसाधन छीने जाते रहे, खासकर वनों पर जैसे जैसे अधिकार किया जाने लगा, वैसे वैसे उनमें निर्धनता या गरीबी जो है वो बढ़ती ही गई।
पांचवा मुद्दा है शोषण का मुद्दा। औपनिवेशिक शासनकाल में जब आदिवासियों से उनकी भूमि और संसाधन छिन गए, तब आदिवासी लोगों के द्वारा अवैध रूप से इन संसाधनों का प्रयोग किया जाने लगा। तब औपनिवेशिक सरकार के द्वारा इन्हें चोर उचक्के कहकर इनको दंडित किया जाने लगा। कालांतर में इन लोगों को दिहाड़ी की मजदूरी करने के लिए अन्य स्थानों पर पलायन करना पड़ा। तो औपनिवेशिक शासन से ही इन आदिवासी लोगों का शोषण किया जाता रहा, उनकी भूमि, उनके सभी संसाधन उनसे छीन लिए गए और फिर ऐसी स्थिति में जब आदिवासियों द्वारा गैर कानूनी तरीके से इन संसाधनों का उपयोग किया जाने लगा, तब औपनिवेशिक काल में इन्हें चोर उचक्के कहकर बुलाया जाने लगा और इसी के साथ इनकी स्थिति और शोषण हो, होने की रह इसी के साथ इनकी स्थिति और अधिक शोषित होती गई। छठा मुद्दा है स्वतंत्र भारत में सरकारी नीतियाँ और आदिवासी। स्वतंत्र भारत में सरकार की औद्योगिक नीति और खनिजों के दोहन और विद्युत उत्पादन योजनाओं के कारण आदिवासियों की स्थिति और दयनीय बनती चली गई। इन सबके बहाने आदिवासियों से उनकी भूमि को छीना गया और उन्हें इसके लिए पर्याप्त मुआवजा भी नहीं दिया गया। इससे इनकी आर्थिक स्थिति दयनीय बनती चली गई। तो स्वतंत्रता के बाद भी जो नीतियाँ सरकार द्वारा अपनाई गई, उसके कारण औद्योगिक जो नीति थी और खनिजों की जो नीति थी, खासकर उसने आदिवासियों के जो जीवन यापन था उसको और भी कठिन या और भी जटिल बना दिया। उनकी दयनीय स्थिति और अधिक दयनीय होती गई और अब उन्हें अपने जीविका के लिए किसी भी प्रकार के संसाधन प्राप्त नहीं थे। इनसे जो ज़मीन ली गई उस ज़मीन के लिए पर्याप्त मुआवजा भी इन्हें प्रदान नहीं किया गया और ऐसी स्थिति में इनकी आर्थिक जो स्थिति थी वो बहुत ही बुरी होती गई। प्रश्न संख्या 10 है, नारी आंदोलनों ने अपने इतिहास के दौरान कौन-कौन से मुख्य मुद्दे उठाए हैं? उत्तर, नारी आंदोलन ने अपने इतिहास के दौरान निम्नलिखित महत्वपूर्ण मुद्दे उठाए हैं। पहला, सती प्रथा का मुद्दा। राजा राम मोहन राय ने 19वीं शताब्दी में सती प्रथा का मुद्दा उठाया। उन्होंने सती प्रथा का विरोध मानवतावादी और नैसर्गिक अधिकारों के सिद्धांत तथा हिंदू शास्त्रों के आधार पर किया। तो विभिन्न प्रकार के मुद्दे उठाए गए हैं नारी आंदोलनों द्वारा। खासकर सबसे पहला मुद्दा था सती प्रथा का मुद्दा और ये सती प्रथा का मुद्दा राजा राममोहन राय द्वारा उठाया गया था। दूसरा मुद्दा था विधवा पुनर्विवाह का मुद्दा। महादेव गोविंद रानाडे द्वारा अपने लेखों और पुस्तकों द्वारा विधवा पुनर्विवाह का समर्थन किया। तो महादेव गोविंद रानाडे का नाम विधवा पुनर्विवाह के मुद्दे के संदर्भ में काफ़ी महत्व रखता है। तीसरा मुद्दा रहा स्त्रियों की दुर्बल स्थिति तथा स्त्री शिक्षा का मुद्दा।
ज्योतिबा फुले ने नारियों की दुर्बल स्थिति के मुद्दे को उठाते हुए उनकी स्थिति को सुधारने पर बल दिया तथा स्त्री शिक्षा की जोरदार वकालत की। तो स्त्रियों की जो दयनीय स्थिति रही, उनकी जो दुर्बल स्थिति रही, उसको सुधारने के लिए ज्योतिबा फुले ने आवाज़ उठाई, साथ के साथ स्त्री शिक्षा की भी उन्होंने वकालत की। चौथा मुद्दा मुस्लिम स्त्रियों का मुद्दा। सर सैयद अहमद खां के द्वारा मुस्लिम स्त्रियों की स्थिति को सुधारने का मुद्दा उठाया गया। वे मुस्लिम लड़कियों को शिक्षित किए जाने के प्रबल हिमायती थे। तो मुस्लिम लड़कियों को शिक्षित किया जाना और उनकी स्थिति में सुधार लेके आने का मुद्दा सर सैयद अहमद खां द्वारा उठाया गया। इसके अलावा पांचवा मुद्दा था नारी शिक्षा का मुद्दा। दयानंद सरस्वती द्वारा स्त्री शिक्षा का जोरदार समर्थन किया गया। उनका मानना था कि लड़कियों के लिए अलग से पाठ्यचर्या हो जिसके तहत उन्हें धार्मिक उसूलों, घर गृहस्थी चलाने की कलाओं तथा बच्चों को पालने पोसने की शिक्षा दी जाए। तो यह नारी शिक्षा का मुद्दा और विशेषकर नारियों के लिए अलग से शिक्षा हो, यह चर्चा करने वाले दयानंद सरस्वती थे। छठा मुद्दा रहा सामाजिक समानता का मुद्दा। महाराष्ट्र की गृहिणी ताराबाई शिंदे द्वारा अपने लेख स्त्री पुरुष तुलना में पुरुष प्रधान समाज में अपनाए जाने वाले भेदभावपूर्ण मुद्दों को उठाया गया था। तो उनकी जो रचना थी ताराबाई शिंदे की स्त्री पुरुष तुलना, इसमें जो पुरुष प्रधान समाज में स्त्रियों के प्रति जैसा भेदभावपूर्ण व्यवहार किया जाता है उस मुद्दे को उठाया गया था। सातवां मुद्दा है बाल विवाह का मुद्दा। राजा राममोहन राय, स्वामी दयानंद सरस्वती आदि अनेक समाज सुधारकों ने बाल विवाह के मुद्दे को उठाते हुए इसका विरोध किया था। और आठवां मुद्दा है 1970 के दशक में उठाए गए मुद्दे। 1970 के दशक और इसके बाद में स्त्रियों से संबंधित ये मुद्दे उठाए गए। पुलिस अभिरक्षा में स्त्रियों के साथ बलात्कार, दहेज के लिए नारी हत्याएं, स्त्रियों का प्रतिनिधित्व तथा असमान विकास के लैंगिक परिणाम के मुद्दे। तो 1970 के दशक में और उसके बाद विभिन्न प्रकार के मुद्दे नारी आंदोलनों द्वारा उठाए गए। खासकर पुलिस अभिरक्षा में स्त्रियों से बलात्कार का मुद्दा, दहेज के लिए जो नारी हत्याएं की गई उस मुद्दे को उठाया गया। उसके अलावा स्त्रियों का प्रतिनिधित्व, उनका असमान विकास संबंधी मुद्दों को भी उठाया गया। प्रश्न संख्या ग्यारह है, हम यह किस अर्थ में कह सकते हैं कि अक्षमता जितनी शारीरिक है उतनी ही सामाजिक भी। तो यह प्रश्न एक महत्वपूर्ण प्रश्न है कि हम हम ये कैसे कह सकते हैं कि अक्षमता जितनी शारीरिक है उतनी ही सामाजिक भी। इसका उत्तर देखते हैं बच्चों। शारीरिक अक्षमता, अक्षमता का शाब्दिक अर्थ है शारीरिक तौर पर सक्षम नहीं होना।
आज मानसिक रूप से चुनौतीग्रस्त, दृष्टिबाधित और शारीरिक रूप से बाधित जैसे शब्दों का प्रयोग पुराने घिसे पिटे नकारात्मक भावों को प्रकट करने वाले शब्दों जैसे मंदबुद्धि, अपंग अथवा लंगड़ा लूला इत्यादि के स्थान पर किया जाने लगा है। तो यह जो संबोधनों का अंतर है, यह वास्तव में प्रदर्शित करता है कि समाज का जो नज़रिया है उसमें धीरे-धीरे कुछ बदलाव हो रहा है। जो विकलांग व्यक्ति होते हैं वे अपनी जैविक अक्षमता के कारण ही विकलांग नहीं होते हैं, अपितु समाज के द्वारा भी उन्हें ऐसा बनाया जाता है। यह सच है कि विकलांग व्यक्ति सिर्फ अपनी जैविक अक्षमता के कारण विकलांग नहीं होते, बल्कि समाज के द्वारा उन्हें ऐसा बनाया जाता है। सामाजिक अक्षमता, अक्षम व्यक्ति केवल शारीरिक रूप से ही अक्षम नहीं होते हैं, अपितु समाज के द्वारा भी उन्हें अक्षम बनाया जाता है, जैसा कि ब्रिसेंडेन के द्वारा लिखा भी गया है। इस संबंध में ब्रिसेंडेन ने अपने विचारों को अपने लेख में प्रकट किया था। हमें तो उन भव्य भवनों ने असक्षम बनाया है जो हमारे प्रवेश के लिए नहीं बने हैं, जिनमें प्रवेश करने की हमें इजाज़त नहीं है, और इसी के परिणाम स्वरूप हम शिक्षा, रोजगार पाने के अपने अवसरों, सामाजिक जीवन इत्यादि के संबंध में आगे अधिकाधिक अक्षम होते चले जाते हैं। अक्षमता तो समाज की संरचना या विचारधारा में निहित है, व्यक्ति की शारीरिक दशा में नहीं। तो ब्रिसेंडेन के ये विचार वास्तविक रूप से एक चुनौतीग्रस्त व्यक्ति की जो मन मनस्थिति है उसको प्रदर्शित करते हैं। अक्षमता गरीबी एक सामाजिक अक्षमता के रूप में। अक्षमता संबंधी सामाजिक विचारधारा का एक पहलू और भी है। अक्षमता और गरीबी एक दूसरे के साथ घनिष्ठ रूप से संबंधित है। तो अक्षमता का एक सामाजिक पहलू यह है कि अक्षमता और गरीबी दोनों एक दूसरे से संबंधित होते हैं। कुपोषण, बार-बार संतानों को जन्म देने से कमजोर होने वाली स्त्रियां, रोग प्रतिरोधक क्षमता से रहित, भीड़-भाड़ भरे घरों में दुर्घटनाएं, ये सभी पक्ष एक साथ मिलकर निर्धन लोगों को अक्षमता की ऐसी स्थिति पर ला देते हैं जो कि आसान परिस्थितियों में जीवन यापन करने वाले व्यक्तियों की तुलना में काफ़ी गंभीर मानी जाती हैं। तो एक गरीब घर में या एक गरीब या सुविधा से रहित वातावरण में रहने वाले जो लोग हैं उनकी तुलना में सुविधा संपन्न या सकारात्मक परिस्थितियों में जीवन यापन करने वाले लोग हैं, उनके वातावरण में इतना भारी अंतर होता है कि ये अक्षमता गरीबी या वंचित स्थिति वाले लोगों में ही अधिक उत्पन्न होती है।
इसके अलावा अक्षमता न केवल व्यक्ति के लिए अपितु उसके पूरे परिवार के लिए पृथक्करण और आर्थिक दबाव को बढ़ाते हुए निर्धनता की स्थिति पैदा करके उसे और अधिक गंभीर बना देती है। निष्कर्ष रूप में कहा जा सकता है कि अक्षमता न केवल शारीरिक होती है अपितु सामाजिक भी होती है। अतः हम यह निष्कर्ष प्राप्त कर सकते हैं कि अक्षमता सिर्फ शारीरिक न होकर सामाजिक भी होती है। उसके दो मुख्य पहलू हैं, एक तो हमारे समाज विशेष का जो नज़रिया है या हमारे समाज में अक्षम लोगों के प्रति जो दृष्टिकोण अपनाया जाता है वह उन्हें और अक्षम कर देता है, और दूसरा पहलू ये है कि अक्षमता का और गरीबी का एक गहरा संबंध होता है। तो बच्चों, हमने हमारे इस अध्याय के सभी हिस्सों को आज समाप्त कर लिया है और अब हम अगले वीडियो में हमारा अध्याय संख्या छः शुरू करेंगे। तो आज के लिए इतना ही। वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत-बहुत धन्यवाद।